अलो फ्रेंड्स एर राइफल की एक नई वीडियो में आपका स्वागत है और हमारे दर्शकों उमें से कुछ दर्शकों ने दिमांड की थी किसी दस जार से नीचे के रेट्स की एर राइफल के वीडियो डालें कुछ और किसी ने HDB के बात किती सब्सक्राइब के बारे में तो यह आज जो मैं आपको दो गंज दिखाऊंगा यह दोनों ही 10,000 से नीचे के अमांट है इनका इसमें से सबसे पहले नंबर में बताऊंगा आपको HDB 35 मॉडल इस ब्राइफल आईये यहां आप इसका ब्राइडिंग देख सकते हैं HDB HDB 35 यह वोडन स्टॉक में है इसका लकडी का बठ है काफी सुन्दर बठ है और यह इसकी दो साइट्स जब कि इसमें अगर स्कोप की बात करें तो स्कोप के लिए इसमें रेल नहीं दी गई है तो कोई स्कोप लगाने की तरी स्कोप लगाने की इसमें रेल नहीं है शोकी है निशाने बाजों के लिए यह अच्छी गन है HDV की गन भी अच्छी मानी जती है और इसका रेट शायद ये 6,000 से कम है, 6,000 परे से कम है तो हम पेज का लिंक डाल देंगे जो गन डिलर हैं आप उन से इसका रेट के बारे में पता कर सकते हैं यहां इनका पूरा एड्रेस है कलकत्ता की यह बनी हुई तो जिनका बजट लो है जो लो बजट में एर राइफल करना चाते हैं और शोकिया निशाने बाजी करना चाते हैं वो इसको ले सकते हैं और यह एक और दस अजार से नीचे के प्राइस में इंडिया की एक बेतरीन कंपनी प्रैसी ओल की और वी एक्स हंडर्ड स्पार्टन MK2 इसकी मैनिफेक्टरिंग कुछ समय के भी शायद बन कर दी गई थी दोबारा से कुछ चेंजिस के साथ इसको कंपनी ने फिर से बनाया है थोड़ा लुक चेंज किया है मेरे हाथ में सोटी चोट लगी है मैं प्रॉपर गन पकड नहीं पा रहा हूं इसके लिए माफी चाहूंगा तो यह फाइबर स्टॉक है यह रसी ओल की गन्स तो बेतरीन गन्स हैं और इसमें यह सेफ्टी है ट्रिगर सेफ्टी यह आटो सेफ्टी होती है जैसे आप गन को करते हैं यह सेफ्टी ओन हो जाती है इसमें और सेफ्टी हटागे यह फायर कर सकते हैं इसमें टेलिश्कोप लग सकता इसमें यह रेल दी गई है अर असानी से स्कोप इसमें एड़ेस्ट हो सकता है और यह गन शायद आठ नो हजार के प्राइस रेंज में है तो डीजर से बात कर सकते हैं अब इन दोनों गन से हम दो दो शॉट चला के देखेंगे अगर हम पेनिटरेशन की बात करेंगे इसकी तो एनेक्स से तो निश्ची तो निश्ची तो पर यह पिशड जाएगी कि इनकी प्राइस रेंज करन मैं और इनका एफपीएस काम है जैसे के मुझे बताया गया इसका एफपीएस चायद आठ सो के लगबग है तो दो दो शॉट फायर करके देखते हैं कि क्या प्रफॉर्म करती है यह रैसी ओल की VX 100 स्पार्टन और HDB की 35 मॉडल तो शुटिंग के लिए चलते हैं दो दो शॉट चलाएंगे दोनों गान से और इस डाइरी पे चलाएंगे हम यह गत्ता है इसका मोटा और पेनिट्रेशन देखेंगे और पैलेट रहेगा हमारे पास यह मेगनम अपोलो का सिर्फ हमने आलकी सिस्की पेनिट्रेशन देखनी है कि कौन सी ज्यादा पावर्फूल है और मुझे लगता है VX 100 पावर्फूल हो भी जहां तक बिना फायर किये अंदा जात में लगा सकता हूं तो SDB 35 मोडल सबसे पहले इससे फायर करूंगा और यहां रखके फायर करूंगा मैं और देखें लगता भी एक नहीं लगता है पहले जोड़दार धमाका हुआ है एक राउंड और फायर करते हैं तो चल के देखते हैं सेक्ट पैलेट डाल दिया गया है मैं पैलेट नहीं डाल पार हूं यह मेरे हाथ में थोड़ा फ्रिक्चर है तो आप यह फायर करके देखते हैं तो पैलेट एस्टी बी 35 के टकराए हैं और काफी अलका ना समझें इस गन को भी तो यह भी काफी अंदर तक गई है एस्टी बी की एस्टी बी 35 मोडल अंतिम डेमिज यहां तक आया मैं मार्क कर देता हूं इसको यह है हमारा यह डाइरी उल्टी रखी हुई है हमने फरबरी में पहुंच गई है तिसंबर से ले चलती हुई तिसंबर से फरबरी तक अब यहां वी एक्स अंडर से फायर करेंगे प्रेसी ओल की अब वही पैले टामने इसमें डाला है वी एक्स अंडर स्पार्टन स्पार्टन में और यह सेफ्टी अटाज लग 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 वही लगी है जहां में बारना चाता हुथा यह सेकिंड पैले डाला है इसमें और देखते हैं अब कहां इटापता है यह वह ग्रूपिंग देखी एक आसे भी हम शूट कर सकते हैं चलके आप पैरिट्रेशन देखते हैं तो यह एस्टी भी 35 मॉडल के थे दो पैलेट यहां इट हुए थे और यह दो लगे हैं हमारे वी एक्स हंडर्ड के स्पाइटन के और देखते हैं कहां तक गया है यह तो तो मुझे लगता है कि यह वी एक्स हंडर्ड पीछे रुख गई है यह यह पर यह लास्ट निशान यह है और जब की है एचडीवी का लास्ट इंप्रैजि लास्ट जर देमेज आया हुए है यहां तक है इतने पेज आगए गया है श्टी व और यहां रुख गया है हमारा यहीं पर रुक गया है इस ताइज पर डेमेज नहीं नहीं यह लाश्ट डेमेज आया है हमारे पास VX100 का VX100 काफी पीछे रुक गयी है कमाल की बात है क्योंकि HDB 35 है यह इसमें प्राइस में कम है और यह देखो इसका डेमेज यहां हम देख सकते हैं इन पेजों का हम छोड़ दें ही आगे तक यह लेगिन यह देखो यह कितना यहां से आगे गया हुगा है यह दोनों पहले तक गया है इसके और यह यहां रुक गया है यहां हम देख सकते हैं यह था हमारा HDV का HDV 35 और यह हमारा VX 100 तो निश्चित तोर पर यह डेमेज जादा है आपके डिमांड पर यह की दो इंडिया की बेतरी नियर राइफल जिनका रेट 10,000 से नीचे है और यह इसका रेट तो मुझे लगता है लगबंग 6 के आसपास है 6 से फोड़ा काम होगा आप जो भी दंशाओ वारियां उच्छे डिरेक्ट पात कर सकते हैं और यह आई थिंक लेस तेन एट या नाइन के लगए लेस तन 8,000 है टोपी शायद दिये कोनों ही देखने में सुन्दा राइफल का है पैनिप्रेशन के मामले में इसने फोला उसा इससे जा रखेतर किया है यह तक यह एकुरेसी के मामले में कैसी रखी है उसके बारे में मैं नहीं सकता लेक इसने ऐसा सीफ्टी के कोई फीचर नहीं दिया गया है तो जो इन गन्स को इनका बजट काम रहता है वो इन गन को ले सकते हैं यह भी बेतरीन गन है ताइंक्यू